अस्सलाम वालेकुम जी, day 20 of this course, और मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। इस एक दिन के अंदर आपने जो टास्क करने में मैं आपको बताता हूँ। आपने गूगल पे जाके लिखना है codanics dot com. Codanics dot com लिखते साथ ही आपने होम बटन पे क्लिक कर लेना, यानी कि ये वाला जो लिंक आएगा आपके पास, अगर आपके पास ये लिंक थोड़ा सा नीचे भी आता है तो डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दिया हुआ है, उस पर क्लिक कर लेंगे। तो ये हमारी वेबसाइट, आप इसको एक्सप्लोर भी कर सकते हैं। और वेबसाइट को नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपके पास 6 months of AI and data science mentorship program आ जाएगा। आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं और क्लिक करने के फ़ौरन बाद ही आपने नीचे चले जाना है। At the end of this thing या डे 20 पे आपने चले जाना है। डे 90 के बाद 20 आता है, 21 से पहले 20 आता है, you know that. तो काउंटिंग तो आती होगी आपको। आपने डे 20 के ऊपर सबसे पहले ये जो है आपने एक कंप्रीहेंसिव गाइड, यानी कि एक ये वाला जो ब्लॉग है pandas Python library for EDA analysis, इसे पढ़ना है। फिर आप देखेंगे कि आपके पास दूसरा यहाँ पे क्विज ओपन हो जाएगा। आपने इस क्विज को अटैम्प्ट करना है if you are enrolled in this course. अगर नहीं है तो आप इसको सिंपली स्किप कर सकते हैं। क्विज को अटैम्प्ट करने के लिए आपने इसको राइट क्लिक करके ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये लिंक आपके पास ओपन हो जाएगा यहाँ पे इस तरीके से, तो आपको इस क्विज के बारे में सारी की सारी डिटेल पता चल जाएंगी। And then you have to go down there और यहाँ से आप अपना क्विज स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपने पहले से अटैम्प्ट किया हुआ है क्विज तो आपकी ये अटैम्प्ट्स जो हैं ऑलरेडी रिमूव हो गई होंगी। अगर आपने नहीं किया तो आपको ये अटैम्प्ट्स यहाँ पे मिल जाएंगे। क्विज को अटैम्प्ट करने से आपको पता चल जाएगा कि आपको पांडास और EDA analysis कितना आता है। And then you have to click on this exploratory data analysis, ज़रूरी क्यों है? And then you have to read this blog as well. क्यों, रीज़न क्या है, इस तरीके से आपको समझ आएगी और आने वाले लेक्चर्स के अंदर पता चलेगा। और बिलीव मी, ये दो दो तीन तीन पाँच पाँच मिनट की मैंने रीड के हिसाब से ब्लॉग बनाए, it won't take a lot of time और आपको मज़ा आएगा इस, इस ब्लॉग को पढ़ने का। Then missing values के रोल है, which was one of the important blogs जो मैंने पहले भी बताया, इसको मैंने अपडेट कर दिया। आप इसको दोबारा से यहाँ पे जाके मिसिंग वैल्यूज़ के रोल है इसको अच्छे तरीके से पढ़ें और मिसिंग वैल्यूज़ को क्यों हम हैंडल करते हैं, कौन-कौन से तरीकाकार हैं और किस तरीके से हम मिसिंग वैल्यूज़ को हैंडल करके अपने डेटा को अच्छा बना सकते हैं या मिसिंग वैल्यूज़ हमें कौन-कौन सी आउटपुट्स देती हैं, इसे आपने पढ़ना है। पढ़ने के बाद आज के, अ, जो अगले दो ब्लॉग्स हैं आपके पास वो है outlier 1 and outlier 2। Outlier क्या होता है और data science में ये गैर मुतवक्के मेहमान कैसे होते हैं। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके पास ब्लॉग ओपन हो जाएगा। आपने इस ब्लॉग को रीड आउट करना है and it will take 3 to 4 minutes, not more than that. आपने इसको रीड करने के बाद last but not the least आपने आउटलायर्स 2 यानी कि data science में आपके पास आप कैसे हैंडल करते हैं आउटलायर्स को, यहाँ पे ये ब्लॉग का लिंक मैंने दिया हुआ है, इस पे आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपके पास पूरे का पूरा ब्लॉग जो है इस तरीके से ओपन हो जाएगा and you have to read out this blog. इसको समझेंगे और इसको अच्छे तरीके से आप, अ, डाइजेस्ट करेंगे, because मैंने यहाँ पे आउटलायर्स क्या होते हैं, कैसे डील किए जाते हैं आउटलायर्स, हमें कौन-कौन से आउटपुट दे सकते हैं, डिजीज़ के अंदर कैसे होता है, डिफरेंट किस्म के हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर आउटलायर्स कैसे परफॉर्म करते हैं, बिजनेस के अंदर आउटलायर्स कैसे परफॉर्म करते हैं और डिटेक्ट करने के मेथड कौन-कौन से हैं और उनको इम्प्यूट कैसे किया जाता है या हैंडल कैसे किया जाता है। And it won't take more than 5 to 10 minutes. अगर आप एक्सपर्ट हैं तो आपको 5 मिनट लगेंगे, अदरवाइज अगर आप बिल्कुल बिगिनर लेवल पे, डोंट वरी अबाउट दैट, क्योंकि ये ब्लॉग बिगिनर लेवल के लिए लिखा गया है and it will take only 10 to 15 minutes more और लेस, ठीक है। तो आप इसको अच्छे तरीके से देखें और देखने के बाद, पढ़ने के बाद आप वापस जाएं, कोर्सेज पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप इस कोर्स पे जाएं और आपसे एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप इसमें इनरोल कर लेते हैं तो आपको सारे का सारा कंटेंट इस पूरे कोर्स में ए टू जी डे 1 से लेके जितना भी हम पढ़ाते जाएंगे वो सारे का सारा यहाँ पे हम अपलोड करते जाएंगे। लिंक मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है। सो आई एम होपफुल कि आप इन सारी चीज़ों को देख के जो लास्ट असाइनमेंट मैंने आपको बताई थी डे 21 तक सेंड करने की, होपफुली आप उसे बना रहे होंगे। अगर आपने इस असाइनमेंट को बना लिया है लेकिन आपने इस कोर्स में लेट इनरोल किया है, डोंट वरी अबाउट दैट, आप डे 21 के लेक्चर के नीचे कमेंट्स में लिंक पेस्ट कर सकते हैं जहां पे आपने उस असाइनमेंट को अपलोड किया and we will be actually, uh, replying to you on that. तो डिस्कॉर्ड का हमारा चैनल जो सर्वर है उसे ज्वाइन करना ना भूलें, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। टेक केयर एंड अल्लाह निगहबान।